नमस्कार दोस्तों, जनपद नैनीताल वालों का खेल महाकुंभ की जनपद स्तरीय प्रतियोगिता का इंतज़ार खत्म हुआ। ये प्रतियोगिताएँ 1 दिसंबर 2022 को प्रातः साढ़े नौ बजे से स्पोर्ट्स स्टेडियम हल्द्वानी रोडवेज़ के पास प्रारंभ होंगी और पहले दिवस यानी 1 दिसंबर 2022 को अंडर 14 बालक बालिका वर्ग में athletics, kabaddi kho kho volleyball, badminton और टेबल टेनिस की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। साथ ही अंडर 17 बालक बालिका वर्ग में मलखम की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। 2 दिसंबर 2022 को अंडर 17 बालक बालिका वर्ग में एथलेटिक्स खो खो वॉलीबॉल, बैडमिंटन और टेबल टेनिस की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। तीन दिसंबर 2022 को अंडर 14 बालक बालिका वर्ग में Boxing, अंडर 21 बालक बालिका वर्ग में एथलेटिक्स, कबड्डी, वॉलीबॉल, बैडमिंटन और टेबल टेनिस की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। 4 दिसंबर 2022 को अंडर 17 कबड्डी, ताइक्वांडो और Boxing की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी और अंडर 21 में बालक बालिका वर्ग में फुटबॉल की प्रतियोगिता संपादित होगी और साथ ही अंडर 17 और अंडर 21 बालक बालिका वर्ग में बास्केटबॉल की प्रतियोगिता भी संपादित होगी और बास्केटबॉल की प्रतियोगिता एमबीपीजी कॉलेज हल्द्वानी में संपादित होगी। बाकी सब समस्त खेल जो है स्पोर्ट्स स्टेडियम हल्द्वानी में ही संपादित होंगे। पाँच दिसंबर 2022 को अंडर 21 बालक बालिका वर्ग में कराटे, एकल काता, ताइक्वांडो और Boxing की प्रतियोगिता संपादित होगी और अंडर 14 और 17 बालिका वर्ग की फुटबॉल प्रतियोगिता संपादित होगी। 6 दिसंबर 2022 को अंडर 14 बालक बालिका वर्ग में कराटे, एकल काता, ताइक्वांडो की प्रतियोगिता संपादित होगी और साथ ही बालक वर्ग में अंडर 14 फुटबॉल की प्रतियोगिता संपादित होगी। सात दिसंबर 2022 को अंडर 17 बालक बालिका वर्ग में कराटे एकल काता, अंडर 17 बालक वर्ग में फुटबॉल, अंडर 14 बालक बालिका वर्ग में जूडो की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी।
आठ दिसंबर 2022 को अंडर 17 और अंडर 21 बालक बालिका वर्ग की जूडो की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। साथ ही अंडर 17 बालक बालिका में हैंडबॉल और अंडर 17 और अंडर 21 बालक बालिका में पेंटाथलान की प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। और 9 दिसंबर 2022 को अंडर 21 बालक बालिका वर्ग में हैंडबॉल की प्रतियोगिताएँ संपादित होगी। इस तरह एक दिसंबर से 9 दिसंबर तक जनपद नैनीताल का खेल महाकुंभ की प्रतियोगिता का आयोजन रहेगा। कृपया आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अधिकतम खिलाड़ियों को इसका लाभ मिल सके और हमारे यूट्यूब चैनल को आप बराबर यूँ ही देखते रहें। सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें। और किस तरह की कोई क्वेरी अगर आपकी होती है तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप, हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हम आपकी क्वेरी का निदान करेंगे। नमस्कार।